Student go में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज का टॉपिक। हैल्लो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं bsc cs course के बारे में, यानी कि computer science कोर्स के बारे में। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं इस कोर्स के बारे में। सबसे पहले जैसे कि आप सभी को मालूम है, हम बात करने वाले हैं bsc computer science course के बारे में। तो सबसे पहले ये ज़रूरी है हमारा जानना कि computer science क्या होता है। computer science का मतलब होता है कंप्यूटर के पूरे साइंस के बारे में जानना। अगर कंप्यूटर की बात करें तो इसमें दो चीज़ें होती हैं, ये तो आपको मालूम ही है, एक तो हार्डवेयर होता है और दूसरा सॉफ्टवेयर होता है। तो computer science की पढ़ाई में हमें सिर्फ सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ाया जाता है और हार्डवेयर की पढ़ाई अगर आपको करनी है तो इसकी पढ़ाई अलग होती है। कंप्यूटर इंजीनियरिंग में आपको हार्डवेयर के बारे में पढ़ाया जाता है। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं bsc computer science course के बारे में। तो अब तक आपको computer science का मतलब पता चल गया, तो चलिए अब जानते हैं bsc computer science course क्या है। अगर आपका इंटरेस्ट कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर में है तभी आप इस कोर्स को कीजिएगा, क्योंकि ये जो कोर्स है इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ सॉफ्टवेयर के बारे में पढ़ाया जाता है। यदि आपको कंप्यूटर के हार्डवेयर के बारे में जानना अच्छा लगता है, आपको हार्डवेयर के बारे में पढ़ने में इंटरेस्ट है, तो फिर आपको bsc computer science course नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको केवल सॉफ्टवेयर के बारे में ही बताया जाता है और जिसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है फिर आप वो कोर्स सही से नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए अगर आपको कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आपको ये कोर्स करना चाहिए। ये कोर्स उन्हीं के लिए बेस्ट रहेगा जिन्हें कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में इंटरेस्ट है। जब आपको कंप्यूटर के हार्डवेयर के बारे में जानकारी होती है तब आपके पास जॉब के उतने ज़्यादा ऑप्शंस नहीं होते हैं, लेकिन जब आपको कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर के बारे में नॉलेज होती है तब आपके पास जॉब के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। अगर आपने computer science से डिग्री हासिल की है तो आपके लिए भी नौकरी के बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं। तो आइए बात करते हैं इस कोर्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, यानी कि शैक्षिक योग्यता के बारे में। तो ये कोर्स जैसा कि आप सभी को मालूम है तीन साल का होता है और ये एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इसमें पूरे छः सेमेस्टर होते हैं। इसमें आपको कंप्यूटर एप्लीकेशन और सर्विस के बारे में पढ़ाया जाता है। bsc computer science कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया गया है इस कोर्स को कि आपको सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में अपना करियर बनाने के बारे में आपको पूरी जानकारी इस कोर्स में मिल जाती है। तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपको साइंस सब्जेक्ट के साथ, और अगर आप सिर्फ टेंथ पास हैं और आपने टेंथ के बाद टेक्निकल फील्ड में तीन इयर्स का डिप्लोमा किया है, यानी कि तीन साल का कोई डिप्लोमा किया है, तो तो और भी अच्छी बात है, तब तो आपको bsc computer science में डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन मिल जाएगा। तो अगर आप टेंथ पास है और आपने टेक्निकल फील्ड से तीन ईयर का डिप्लोमा किया है तब भी आप इस कोर्स को कर सकते हैं।
ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में bsc computer science programme का मेरिट बेस पर ही एडमिशन मिल जाता है और इसके फॉर्म जो हैं वो मई से जून में आते हैं। इसके बाद यूनिवर्सिटीज़ कट ऑफ लिस्ट जारी करते हैं। जो स्टूडेंट कट ऑफ को पूरा करते हैं उन्हें पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाता है। आगे हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बाद फ़ीस के बारे में। इस कोर्स की फ़ीस जो है वो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में कम है और प्राइवेट इंस्टीट्यूट में तो ज़्यादा होती है, ये तो आपको मालूम ही है। तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में इसकी फ़ीस पंद्रह हज़ार से लेकर के पच्चीस हज़ार तक की है सालाना। और अगर बात करें प्राइवेट कॉलेज में कितनी है तो प्राइवेट कॉलेज में इसकी फ़ीस लाख के आसपास पहुंच जाती है। तो आइए आगे हम बात करते हैं जॉब के बारे में। तो ये जो कोर्स है bsc computer science, इस फील्ड में जो फ्रेशर्स होते हैं उन्हें भी एक सक्सेसफुल करियर बनाने का मौका मिल जाता है। यानी कि जिनके पास अभी वर्क एक्सपीरियंस भी नहीं है उन्हें भी एक सक्सेसफुल करियर बनाने का मौका मिलता है। इस कोर्स को करने के बाद स्टूडेंट्स केवल आईटी सेक्टर में ही नहीं बल्कि और भी कई सारे सेक्टर हैं जिनमें वो नौकरी हासिल कर सकते हैं, जैसे कि data publishing, financial institutes, consultancies और इसके अलावा और भी बहुत सारे आपके पास सेक्टर हैं जिनमें आप जा सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप आईटी सेक्टर में ही जॉब करें। अगर आप bsc computer science की डिग्री से ग्रेजुएट होते हैं तो आपके पास बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ में अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, जैसे कि computer science and engineering consultancies, research and development agencies, schools and college, computer science and engineering department, home tuitions, private tuitions, coaching centres, bank, technical support, traffic light management, consultancies, insurance providers, software development companies, security and surveillance companies, system maintenance, computer and related electronic equipment manufacturers. इस तरीके से आपको कई सारे इंडस्ट्री में अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती है। तो बात करते हैं हम स्टार्टिंग सैलरी कितनी होगी हमारी जब हमारी जॉब मिलती है तब। तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी ये तो आपकी कंपनी पे डिपेंड करती है और साथ के साथ आपके वर्क एक्सपीरियंस पे भी डिपेंड करती है। लेकिन अगर लगभग में बात करें तो इसमें आपकी सैलरी होती है तीन से लेकर के सात लाख तक की हर साल। आपको जो भी सैलरी मिलेगी वो कंपनी पे भी डिपेंड करता है और साथ में आपके एक्सपीरियंस पे भी डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा आपके पास एक्सपीरियंस होगा वैसे ही आपकी सैलरी भी बढ़ेगी। तो जब आप bsc computer science की डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं और फिर आप चाहे जॉब भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको और भी ज़्यादा पढ़ाई करनी है, अपनी आगे की पढ़ाई जारी रखनी है, तो आप computer science में ही पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप M B A I T कर सकते हैं, एम सी ए कर सकते हैं और M S C computer science तो कर ही सकते हैं, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। अगर आप bsc computer science को कंप्लीट करने के बाद इनमें से कोई कोर्स करते हैं तो फिर आपको एक बेटर जॉब प्लेसमेंट मिल सकती है। तो thank you so much for watching this video. अगर आपको हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे।